हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोनिका। मेरा बंगाली किचन में आप सभी को स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बंगाली स्टाइल घुगनी या सूखे मटर की सब्ज़ी। ये बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। जब नॉर्मल सब्ज़ी खा के अच्छा ना लगे तो इस तरीके से एक बार सूखे मटर की सब्ज़ी को ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। ये रोटी या मनपसंद किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि आने वाले हर एक वीडियो आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई पे दो चम्मच राई का तेल लिया है और साथ में दो तेज़पत्ते ले लिया है। एक दालचीनी का छोटा टुकड़ा। अक्खे मसाले को मैं टुकड़ा नहीं कर रही हूँ ताकि सब्ज़ी से इजीली इसको रिमूव कर सके। और थोड़ा सा मैं जावित्री लिया है। इसका पाउडर बना के डालते हैं तो ज़्यादा स्पाइसी हो जाता है, इसीलिए मैं अक्खा ही ले रही हूँ। और पाँच से सात लौंग लिया है। खड़े मसाला का टेस्ट अच्छा आता है, इसीलिए मैंने बड़े हिस्सों में कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं। तो ये सब मसाले को एक दो मिनट के लिए भुनेंगे। जब ये तेल में अच्छे से भुन जाए तो इसमें कटे हुए कांदा डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो कांदा लिया है, इसको छोटे हिस्से में काट लिया है। इसको चार पाँच मिनट अच्छे से चलाते हुए भुनेंगे। हमने इसको दो बार तीन बार ढक के अच्छे से पका लिया है। अब इसमें कटे हुए टमाटर डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को छोटे छोटे हिस्से में काट लिया है। अब इसको सेम चलाते हुए हमें पकाना है जब तक ना ये दोनों सॉफ्ट हो जाए। सेम तरीके से एक दो बार चलाएँगे, फिर ढक देंगे, फिर चलाएँगे, फिर ढक देंगे। इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पे सॉफ्ट करके भून लिया इसको। हमें ग्रेवी बनानी है तो इस स्टेज तक भूनना ज़रूरी है। अब इसमें डालेंगे मसाला। मैंने आधा चम्मच यहाँ पे नमक डाला है। मैंने यहाँ पे वटाने को बिना नमक का ही उबाला था तो इसीलिए मैं आधा चम्मच नमक यूज़ कर रही हूँ। साथ में आधा चम्मच शक्कर, साथ में जाएगा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर। आप तीखा अपने हिसाब से एडजस्ट करें, हम लोग ज़्यादा मिर्ची नहीं खाते, इसीलिए मैंने आधा छोटा चम्मच ही डाला है। और यहाँ पे ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा धनिया का पाउडर, ये मैं घर पे बना के रखती हूँ। साथ में ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच गरम मसाला। आप अपने हिसाब से कोई भी गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं। आप जितना स्पाइसी बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से गरम मसाला, जीरा धनिया पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम स्पाइसी बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं बना रही हूँ, तो ये क्वांटिटी बराबर है। और साथ में ऐड कर रही हूँ ढाई छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। ये सब मसाले को अच्छे से भूनने के लिए और नीचे से चिपक ना जाए, इसीलिए मिक्सर के बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी मिला के ये पानी को यूज़ किया है। अब ये सब मसाले को अच्छे से मिलाएंगे और चलाते हुए हमें ढक के 10 से 15 मिनट के लिए हमें इसको पकाना है।
10 से 15 मिनट के करीब ढक ढक के अच्छे से मसाले को मैंने पका लिया है। अब इसमें एक बड़े साइज़ के आलू को छोटे हिस्से में काट लिया है, इसको अब ऐड करेंगे। साथ में ऐड करेंगे एक कप सूखे मटर। इसको मैंने भिगो के रखा था आठ घंटा। आठ घंटा भिगोने के बाद इसको चार सीटी लगा के मैंने उबाल लिया है। बिना नमक का उबाला था तो इसमें नमक का जो क्वांटिटी है वो बराबर है। आप अगर उबालने के टाइम नमक डाल के उबालते हैं तो ये सब्जी में नमक का थोड़ा सा ध्यान रखें, नहीं तो ज़्यादा हो जाते हैं। तो बस ये सबको अच्छे से मिक्स करना है, इसलिए हम ढक ढक के इसको पकाएंगे। कम से कम ये काम में भी हमें 10 मिनट के करीब लग जाएंगे। तो देखिए हमने 10 मिनट ढक ढक के अच्छे से पका लिया है। कलर भी बहुत अच्छे से चेंज हो गया है, पूरा मसाला पक चुका है। इसलिए यहाँ पर मैं एक गिलास पानी यूज़ कर रही हूँ। आप जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं उसके हिसाब से पानी का ऐड करें। आप अगर पूजा पंडल के जैसा थोड़ा सा झोल झोल पसंद करते हैं तो पानी का क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा रखना पड़ेगा, मसाला थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। घड़ी पकड़ के पंद्रह मिनट के बाद देखिए हमारा वटाने का जो सब्जी है बन के तैयार हो चुका है। आलू भी नरम हो चुका है। मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाया था क्योंकि वटाना गल चुका है, नरम हो चुका था, सीटी लगा के उबाल लिया था। आलू गलने में कम से कम पंद्रह मिनट ही लगेंगे। अब इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। आप चाहे तो ऊपर थोड़ा सा नींबू का यूज़ कर सकते हैं, ऑप्शनल है ये। अच्छे से मिला लेंगे और ढक के दो मिनट के लिए छोड़ेंगे ताकि ये धनिया पत्ता का जो फ्लेवर है सब्जी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए दो मिनट के बाद हमारा घुगनी या सूखे मटर की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और रोटी या मनपसंद किसी के भी साथ आप सर्व करें। मुझे कमेंट करना मत भूलना आपकी रेसिपी कैसी बनी और मुझे आपके लिए और कौन सी रेसिपी बनानी है। रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि आने वाले हर एक वीडियोस आप तक मिलता रहे। फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी लेके, तब तक के लिए स्वस्थ रहना। Thank you for watching.